हमेशा ही विवादों से दूर रहने वाले, ना के बराबर ही आपत्तिजनक टिप्पणियां करने वाले, लेकिन मुस्लिमों के बीच बड़ी ताकत हमेशा हासिल कर लोगों के बीच एक बेहतर प्रवक्ता के रूप में जिस बीजेपी लीडर का नाम अब भी टॉप पर रहा है, जिन्हें हमेशा जो प्रशंसक हैं सबसे ज्यादा प्यार देते आए हैं। अगर बात की जाए मुस्लिमों नेता के बीच कड़ी टक्कर देने वाले बीजेपी लीडर की, तो बात shahnawaz hussain की ही होती है। उन्हीं का नाम सबकी जुबां पर रहता है। नमस्कार, देख रहे हैं आप SPN9news। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस खास कार्यक्रम में। इस खास कार्यक्रम में हम करेंगे बात shahnawaz hussain की, जिन्होंने लगातार ही टिप्पणियां की है बीजेपी की जीत और विपक्ष दलों की हार पर। पिछले दिनों मायावती के साइकिल से, जी हाँ, हाथी से साइकिल पर सवार होने वाले फैसले पर, गठबंधन करने के फैसले पर जमकर तंज कसते हुए shahnawaz hussain ने तमाम बयान दिए और उन्होंने कहा कि ये सहारा लेना उन्हें जीत की राह पर नहीं ले जाएगा। तो वहीं उन्होंने अब की बार 300 पार के बयान से मोदी सरकार की दूसरी जीत पर बात की। वहीं हिमाचल प्रदेश में भी वो शिमला में नजर आए प्रेस कॉन्फ्रेंस पर बीजेपी के पक्ष में बात करते हुए, लेकिन ये सभी जानते हैं कि shahnawaz hussain को भागलपुर से टिकट नहीं मिलने पर इस बार कहीं ना कहीं उनके मन में जो खटास है वो बरकरार है। मुस्लिम जो उन्हें काफी ज्यादा पसंद करते आए हैं, मुस्लिम मतदाताओं के बीच जो उनकी छवि है, उस छवि के नाते ही मुस्लिमों के दिल में बीजेपी के लिए खटास भर गई। जी हाँ, ये तक बातें हो गई कि बीजेपी ने टिकट ना देकर, जी हाँ, लोकसभा चुनाव में उन्हें टिकट ना देकर कहीं ना कहीं बड़ी भूल कर दी है। लेकिन लंबा लक्ष्य है इस बार बीजेपी का, लोकसभा नहीं तो अभी विधानसभा चुनाव बाकी है, जिसे लेकर बीजेपी का फैसला लोकसभा चुनाव के लिए इस बार एक बड़े पक्ष के तौर पर, बड़े प्रत्याशी के तौर पर shahnawaz hussain को उतारने की है तैयारी। खैर, इस पर तो नेक्स्ट ईयर पता चल जाएगा, आने वाले चुनाव में पता चल जाएगा। फिलहाल अगर बात की जाए लोकसभा चुनाव के आखिरी चरण से पहले होने वाले प्रचार के बीच shahnawaz hussain की तरफ से आए एक नए बयान की, तो उन्होंने इस बार कांग्रेस की पार्टी पर तंज कसा है। कांग्रेस की चेयरपर्सन सोनिया गांधी को अपने निशाने पर लिया है। सोनिया गांधी तमाम एनडीए, गैर एनडीए के प्रत्याशियों से मिलने के लिए फैसले ले चुकी हैं। उन्होंने 23 मई की तारीख को उनके साथ मिलकर बैठक करने का उन्हें निमंत्रण पत्र भेजा है, जिसमें तेलंगाना की पार्टी की बात करें बात करें राजद की बात करें, बाकी विपक्ष दलों की तो सभी शामिल हैं, जिसमें गुलाम नबी आज़ाद भी हैं। ऐसे में इन सब के बीच shahnawaz hussain ने कहा है कि इस बार कांग्रेस को डर है कि वो अपने पक्ष के ही पार्टी के नेताओं के बीच हार का सामना करने वाली है, जिसकी वजह से वो बैठक के लिए तैयार हो गई। सोनिया गांधी पर था निशाना तो shahnawaz hussain ने क्या कहा, हम आपको जरूर रूबरू कराना चाहेंगे। shahnawaz hussain का जो स्टेटमेंट आया है उससे रूबरू कराते हुए आपको बताना चाहेंगे, बीजेपी की जीत का ऐलान करते हुए shahnawaz hussain ने कहा है कि इस बार लोकसभा चुनाव का जो रिजल्ट होगा बेहद मजेदार होगा, क्योंकि फिर मोदी सरकार ही इस बार जनता के बीच आएगी। जनता के प्यार और भरोसे से मोदी सरकार एक बार फिर अपने वादे को पूरा करते हुए आगे के लक्ष्य को प्राप्त करेगी। तो वहीं shahnawaz hussain ने यह भी कहा कि कांग्रेस को ऐसा लगता है कि 44 सीटों से भी नीचे की सीट उन्हें मिलने वाली, इस सीट पे भी वो अपना काबू नहीं रख पाएंगे, जिसकी वजह से इस तरह के बैठक का फैसला सोनिया गांधी की तरफ से लिया जा रहा है, ऐसा मन बनाया जा रहा है। जी हाँ, shahnawaz hussain ने कहा है कि ये सभी जानते हैं कि 23 मई के बाद रिजल्ट क्या आने वाला है और इसीलिए इस तरह के मनगढ़ंत कहानियां राजनीति में प्रचार के माध्यम से बीजेपी के खिलाफ बनाकर फैलाए जा रहे हैं, जनता को बांटने की कोशिश की जा रही है। हालांकि मुस्लिम महिलाएं जो कि बीजेपी के लिए, खासतौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए राखी बहने के तौर पर ताकत रही हैं, उनका पक्ष नहीं बदलने वाला है। उन्हें पूरा भरोसा है shahnawaz hussain को कि इस बार भी मोदी सरकार की लहर दौड़ेगी, एक बार फिर पूरे देश भर में मोदी लहर ही जीतेगी। जी हाँ, shahnawaz hussain ने इसके अलावा ये भी कहा, बाकी जो अपोजिशन के पार्टी के नेता हैं उनसे मिलकर चार गठन करने के पीछे सोनिया गांधी का एक ही लक्ष्य है कि वो किसी भी तरह से किसी और के सहारे से एनडीए को कड़ा मुकाबला ना दे, बल्कि एनडीए की पार्टी को गिराए। लेकिन ऐसा सिर्फ और सिर्फ वो सपने देख सकती है। खैर, अब करना पड़ेगा इंतजार 23 मई की तारीख का, क्योंकि शाहनवाज भी है खुलकर तैयार इस बार कांग्रेस की जीत नहीं बल्कि हार का नतीजा देखने के लिए, जिन्होंने लक्ष्य के बारे में बात करती है, टिकट ना मिलने के बावजूद, धोखे के बावजूद। देखना होगा क्या होगा रिजल्ट। फिलहाल आपसे लेते हैं यहीं पर इजाजत, लौटेंगे जल्द SPN9news के खास प्रोग्राम को लेकर लोकसभा चुनाव के नेक्स्ट बड़ी अपडेट के साथ जल्द आपके बीच। लेकिन हर खबर के साथ बने रहने के लिए आप हमारे चैनल को फॉलो करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ में बेल आइकन को दबाएं और साथ-साथ में इस चैनल को फॉलो करते रहें ताकि हर अपडेट आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए। नमस्कार।